हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ को डिटेल में स्टडी करेंगे। तो हम स्टार्ट कर दे, करते हैं ईसीजी। तो देखिए क्या बोल रहे हैं, you are probably familiar with this scene from a typical hospital television show. तो इन्होंने ये कहा है कि ईसीजी को आपने जो जो भाई शो शो में सीरियल जो आते हैं उसके अंदर आपने देखा होगा हॉस्पिटल में, ठीक है, कोई बंदा ज़्यादा बीमार होता है तो फिर एक स्क्रीन सी लगी होती है, उसके अंदर एस, इस टाइप की लाइनिंग सी लाइनिंग सी आती है, तो फिर उसके बारे में बोल रहे हैं ये, ठीक है। तो ये क्या कह रहे हैं आगे, a patient is hook up to monitoring machine that show voltage trace on a screen. तो उन्होंने ये कहा है कि वो मशीन क्या करती है, मॉनिटर करती है, ठीक है, और, और मेक द साउंड, और एक साउंड क्रिएट होती है, जिसे कौन सी साउंड है, P P P P P P लंबी सी, और जब पी लंबी सी आवाज़ आ रही है इसका मतलब क्या है, पेशेंट का हार्ट जो है वो काम नहीं कर रहा है, मतलब वो कार्डिक अरेस्ट हो चुका है, ठीक है। दिस टाइप ऑफ मशीन, तो इस टाइप ऑफ मशीन क्या है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। क्या यूज़ किया जाता है इसको, यूज़ टू ऑब्टेन इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। तो इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम को ऑब्टेन करने के लिए हम इस मशीन का यूज़ करते हैं, ठीक है, मतलब ईसीजी करते हैं। तो ईसीजी क्या है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है किस चीज़ की, electrical activity of the heart. हमारा, हमारा सॉरी हमारा हार्ट जो है कैसे काम कर रहा है, कैसे वर्क कर रहा है कार्डिक साइकिल के दौरान, उसको ग्राफिकल रिप्रेजेंट करते हैं तो हम उसे ईसीजी बोल देते हैं, ठीक है। तो आ, हमारे एनसीईआरटी में एक भाई स्टैंडर्ड जो ईसीजी है वो दिखाया गया है, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं P Q R S T, इनका एक टाइम होता है जो भी हमने कार्डिक साइकिल में किया था कि सिस्टोल का और वेंट्रिकुलर का, भाई टोटल कार्डिक साइकिल जो होती है वो पॉइंट एट सेकेंड की होती है। फिर हमने सिस्टोल और वेंट्रिकल किए थे उनका टाइम पीरियड, तो उसके अकॉर्डिंग ये पी क्यू आर एस जो है टी पॉइंट वो रिप्रेजेंट होती है, करते हैं हम, ठीक है। तो क्या कैसे करते हैं हम इसके अंदर, पेशेंट को मशीन के साथ कनेक्ट किया जाता है, ठीक है, किसके थ्रू, थ्री इलेक्ट्रिकल लीड्स के थ्रू। तो हर एक लीड जो होती है हमारी हर एक कलाई में होती है, वन टू ईच रिस्ट, ठीक है, और एक जो हमारे लेफ्ट एंकल टखना बोलते हैं जिसे, तो वो वहाँ, वहाँ पे कनेक्ट करते हैं। That continuously monitor the heart activity, और फिर क्या है हमारे हार्ट की एक्टिविटी को मॉनिटर करता है वो। For a detail evaluation of the heart function multiple leads are attach to the chest region. तो उन्होंने ये कहा है कि इवेल्युएशन हार्ट कैसे फंक्शन कर रहा है उसकी डिटेल जानने के लिए तो बहुत सारी लीड्स क्या है चेस्ट रीजन पे लगा अटैच करते हैं, ठीक है। देखो रिस्ट में है, दोनों रिस्ट में एक एक, फिर हमारे लेफ्ट एंकल में, और बहुत सारी क्या है हमारे उन्होंने क्या बोला है, ये चेस्ट रीजन में होता है, ठीक है। तो here we talk only about a standard ECG, तो हम स्टैंडर्ड ईसीजी को ही टॉक करेंगे अभी। तो हम स्टार्ट करते हैं ईसीजी। तो देखो क्या है ECG. Each peak in the ECG identify with letter from P to T. तो ये क्या कह रहे हैं कि ईसीजी जो है वो पी टू टी जो है उस लेटर से <coughs> सॉरी हम क्या कर रहे हैं, रिप्रेजेंट कर रहे हैं। जैसे कि आप देख रहे हो ये पी से लेकर टी तक है, ठीक है। अब आगे देखिए, आगे क्या बोल रही है, P wave represent the electrical excitation और डीपोलराइजेशन ऑफ आर्ट्रिया। तो देखो हमारी जो मेम्ब्रेन जो होती है वो क्या होती है, पोलराइज्ड होती है, ठीक है, मेम्ब्रेन। तो इन्होंने क्या कहा है कि जो इलेक्ट्रिकल एक्साइटेशन जो है, पी वेव क्या होता है, वो आर्ट्रिया डीपोलराइज हो जाता है, मतलब आगे उनको एक्शन, वो काम फंक्शन करना स्टार्ट कर रहा है, पोलराइज से वो डीपोलराइज में कन्वर्ट हो गया है, ठीक है। डीपोलराइज का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्ट होना का स्टार्ट हो गया है, ठीक है। तो जब हमारा आर्ट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होता है तो हम उसे क्या है, पी से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। The P wave represent the electrical excitation, या फिर हम उसे बोलेंगे डीपोलराइजेशन ऑफ आर्ट्रिया। अब आर्ट्रिया बोल रहे हैं तो इसका मतलब क्या, आर्ट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, which leads to the contraction of both the atria, ठीक है। अब अब क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स क्या है, डीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल, मतलब वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट होगा, डीपोलराइज होगा, तो हम उसे किससे रिप्रेजेंट करेंगे, हम क्यू क्यू आर एस से करेंगे, ठीक है, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं। हम्म, फिर अब आगे देखो बचा क्या, टी। तो आगे देखो क्यू आर एस का मतलब क्या है, which initiate the ventricular contraction. The contraction start shortly after Q and marks the beginning of the systole. तो ये क्या है कि जो कॉन्ट्रैक्शन जो स्टार्ट होगा तो कहाँ से स्टार्ट होगा, शॉर्टली आफ्टर क्यू, क्यू के बाद होगा, and marks the beginning of systole. और वो क्यू का मतलब क्या है, वो कॉन्ट्रैक्शन मतलब स्टार्ट हो रहा है, अभी हुआ नहीं है, यहाँ से जो है हमारा कॉन्ट्रैक्शन जो है स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, ये जो क्यू रीजन जो है, ठीक है। अब अब आगे देखिए, the T wave represent the return of the ventricles from excited to normal state. अब टी वेव क्या है, जो यहाँ पे आप देख रहे हैं, मतलब हम नॉर्मल कंडीशन में आ चुका है हमारा हार्ट, ठीक है, कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो रहा है, रिपोलराइज हो गया, वो दोबारा से पोलराइज हो गया है। The end of the T waves marks the end of the systole. T wave जो है वो एंड ऑफ द सिस्टोल, मतलब जो सिस्टोल कॉन्ट्रैक्शन जो है उसका एंड बता रहा है, मतलब हमारी एक साइकिल जो है वो कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है, कहने का मतलब ये है। Obvious, obviously by counting the number of Q R S, तो उन्होंने ये कहा है कि क्यू आर एस की काउंटिंग करके That occur in given time period, एक टाइम पीरियड में one can determine the heart beat rate of an individual. तो इंडिविजुअल के हार्ट बीट को डिटरमाइन किया जा सकता है। Since the ECG as obtain from different individual have रफली the same shape for a given lead configuration, any deviation from this shape indicate a possible abnormality और डिजीज। इन्होंने ये कहा है कि अगर uh, उससे भाई अगर शेप अगर किसी की चेंज होती है इससे तो क्या इसका मतलब भाई उसे कोई डिजीज़ हो सकती है हार्ट से रिलेटेड। ठीक है, I hope आप ये समझ गए होंगे। अब हम कर रहे हैं डबल सर्कुलेशन। हमारा हार्ट जो है वो डबल सर्कुलेट होता है। ठीक है, तो हम उसे स्टार्ट करते हैं। तो डबल सर्कुलेशन में क्या है, the blood flow strictly by fixed route. तो ब्लड जो है वो एक फिक्स्ड रूट से फ्लो करेगा। ठीक है, through blood vessels, the arteries and the vein. अब जो ब्लड फ्लो करता है वो कैसे करता है, अभी आर्टरी और वेन के थ्रू ही करते हैं ब्लड फ्लो, तो इसलिए इन्होंने लिखा है through the arteries and veins. Basically each artery and vein consist of three layer. तो आर्टरी और वेन जो है वो तीन लेयर से मिलके बनी हुई है। Inner lining of squamous endothelium, जिसे हम कहते हैं ट्यूनिका इंटिमा, और मिडल लेयर जो है वो स्मूथ मसल से मिलके बना हुआ है और इलास्टिक फाइबर, ठीक है, मतलब इलास्टिक है, कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्सेशन मतलब वो भाई रिलैक्स और कॉन्ट्रैक्ट होती है। तो ट्यूनिका मीडिया मतलब मिडल लेयर है तो मीडिया नाम दे दिया। ठीक है, and an external layer of fibrous connective tissue. तो अंदर की जो लेयर होती है, सॉरी एक्सटर्नल लेयर जो होती है वो फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू से मिलके बना हुआ है, कोलेजन फाइबर्स होते हैं, और बाहर की लेयर को हमने क्या नाम दे दिया, एक्सटर्ना। ठीक है, तो ट्यूनिका वर्ड तो यूज़ हो ही रहा है इसमें, तो अंदर की लेयर के लिए है इंटिमा, और मिडल लेयर के लिए लेयर है मीडिया, और एक्सटर्नल के लिए है एक्सटर्ना। ठीक है, तो I hope आप ये समझ गए होंगे लेयर्स को। तो भाई एक फिगर है नीचे भी देखेंगे, ट्यूनिका मीडिया इस कंपेयर करके बताया इन्होंने, जो मीडिया जो होती है वो थिन होती है इन the vein, veins में as compare to other two layer. ठीक है, अब हम आगे देखते हैं। As mention earlier the blood pump by the right ventricle enter the pulmonary artery. पीछे हमने किया था, ठीक है, कि ब्लड जो होता है वो राइट वेंट्रिकल से कहाँ जाएगा, पल्मोनरी आर्टरी में जाएगा। ठीक है, और जबकि लेफ्ट वेंट्रिकल वाला पंप ब्लड कहाँ करेगा, एओर्टा में करेगा। हमने अभी कार्डिक साइकिल में भी किया था, जब हम कार्डिक साइकिल कर रहे थे फंक्शन कैसे करते हैं, तब हमने डिटेल में देखा था। ठीक है, the deoxygenated blood pump into the pulmonary artery. तो जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है वो कहाँ पंप होगा, हमारा पल्मोनरी आर्टरी में। ठीक है, फिर उसके बाद क्या है, वो पास होगा हमारे लंग्स में, और वहाँ जाके क्या है, ऑक्सीजनेटेड हो जाएगा, मतलब उस ब्लड में ऑक्सीजन बाइंड हो जाएगी और कार्बन डाइऑक्साइड क्या है भाई उससे डिसोसिएट हो जाएगी ब्लड से। ठीक है, ऑक्सीजन और वो कैरी कैसे कैरी करें? भाई हार्ट के पास क्या कौन कैरी करके जाएगा? पल्मोनरी वेन और वो कहाँ लेके जाएगा? लेफ्ट आर्ट्रियम में। ठीक है? पहले देखो राइट से जा रहा था पल्मोनरी आर्टरी के अंदर और फिर लंग्स के पास मतलब वो लेके आती है आर्टरी। फिर आ, आ, जो लंग्स से पल्मोनरी वेन जो है वो लेके जाएगा हार्ट के पास। ठीक है हमारे हार्ट के पास लेके जाएगा ऑक्सीजनेटेड ब्लड। I hope आप समझ गए होंगे। तो अब अब क्या है पल्मोनरी यूज़ हो रहा है पल्मोनरी लंग्स के पास लेके गया है लंग्स से हार्ट के पास लेके आया है। तो इस सर्कुलेशन को हम क्या बोल देते हैं पल्मोनरी सर्कुलेशन कह देते हैं। ठीक है आई होप आप ये समझ गए होंगे। अब आगे देखो the oxygenated blood enter the aorta. अब ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो कहाँ एंटर करेगा? हमारे एओर्टा में। ठीक है, वो कौन लेके वहाँ पे कौन लेके जा रहा है? बाय नेटवर्क ऑफ आर्टरी। देखो सॉरी, एओर्टा से सभी बॉडी पार्ट्स में लेके जाएंगे। तो कौन लेके जा रहा है? Network of arteries, arterioles, capillaries, छोटी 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 तो नहीं, थिन ट्यूब्स होती है, ठीक है, और कैपिलरीज ब्रांच ट्यूब्स होती हैं, तो वो आ, क्या कहते हैं, वो टिश्यू के पास ब्लड लेके जाती है। ठीक है, इस प्रकार क्या एओर्टा से सभी टिश्यू के अंदर ब्लड ट्रांसफ़र हो जाता है। I hope समझ गए होंगे कैसे टिश्यू के पास ट्रांसफ़र हुआ है इन सब की हेल्प से। ठीक है, अब आगे देखो, तो आगे देखते हैं from where the deoxygenated blood is collected by. अब भाई टिश्यू के अंदर भाई भाई फूड भाई जो ऑक्सीजन जो ब्लड जो है ब्लड जो है वो ब्लड के साथ ऑक्सीजन है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है, कहाँ आ रहा है? हमारे टिश्यू में। जैसे कि आपने रेस्पिरेशन में भी किया था और आपने भाई थोड़ा सा डाइजेशन में भी पढ़ा था कि जैसे ही टिश्यू के पास आता है ब्लड तो वो क्या है भाई जो फूड हमने लिया होता है हमारी बॉडी के अंदर, जो टिश्यू के अंदर जो प्रेजेंट होता है उसको उसका ऑक्सीडाइज होता है और फिर क्या है कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो रिलीज होता है, मतलब वो ऑक्सीजनेटेड से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में कन्वर्ट हो जाता है वो। ठीक है, इसके बारे में बोल रहे हैं वो। ठीक है, अब हम आगे देखते हैं। तो वो जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो कलेक्ट कौन करता है उनको? वेन्यूल्स के थ्रू वो कलेक्ट होता है। ठीक है, वेन्स और वेना कावा के थ्रू। और वो वेन्स वेना कावा कहाँ पे एम्प्टी करेंगी इस ब्लड को? राइट आर्ट्रियम में। ठीक है, this is the systematic circulation. तो ये क्या है? सिस्टमेटिक सर्कुलेशन है। इसके थ्रू ही आ, जो भाई जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, ऑक्सीजन होते हैं और अदर एसेंशियल सब्सटेंस जो है वो ट्रांसफ़र हो जाएगा। ठीक है, भाई ब्लड ही उसको न्यूट्रिएंट्स ऑक्सीजन को टिश्यू के पास ट्रांसफ़र करेगा और वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड और हार्मफुल सब्सटेंस को वो एलिमिनेट करेगा। ठीक है, a unique vascular connection exist between the, अब इन्होंने ये कहा है कि एक यूनि एक यूनिक भाई कनेक्शन यूनिक कनेक्शन एग्जिस्ट होता है, ठीक है। तो वो यूनिक कनेक्शन तो इन्होंने बताया है कि वो कहाँ एग्जिस्ट हो रहा है हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक और लीवर में, ठीक है। तो इसे हम क्या कहते हैं, देखो अब हमें, हमने डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या था, लीवर से किन से मिलकर मिलके बना हुआ है, हेपेटिक सेल्स से, ठीक है। तो अब इसलिए इन्होंने क्या बताया उस सिस्टम को क्या बोलते हैं इन्होंने, हेपेटिक पोर्टल सिस्टम, ठीक है, कनेक्शन जो है हमारे लीवर के साथ। तो अब आगे देखिए क्या बोल रहे हैं, the hepatic portal veins carries blood from intestine to the liver. Hepatic portal कहाँ से कैरी कर रहा है ब्लड को, इंटेस्टाइन से हमारे लीवर के पास लेके आएगा। Before it is deliver to the systematic circulation, systematic circulation के लिए। A special coronary system of blood vessel is present in our body exclusively for a circulation of blood to and from the cardiac musculature. तो उन्होंने यही बोला है कि एक स्पेशल कोरोनरी सिस्टम होता है जो ब्लड को भाई टू एंड फ्रॉम मतलब कार्डिक मस, मसल से आगे भी आगे पास करता है और वहाँ तक लेके आता है, ठीक है। तो जो भी हमने किया था ये एक स्केमेटिक डायग्राम के थ्रू बता रहे हैं ये, ठीक है। देखो यहाँ पे राइट, ये हमारा राइट ऑरिकल और वेंट्रिकल है, इस साइड लेफ्ट है, आ, तो यहाँ बॉडी पार्ट्स है, तो बॉडी पार्ट से ये पास होता हुआ यहाँ पे आया, तो यहाँ यहाँ से क्या है वो पल्मोनरी आर्टरी लंग्स के पास लेके जा रही है, फिर पल्मोनरी वेन हार्ट के पास लेके आ रहा है, फिर वो बॉडी पार्ट्स के अंदर ट्रांसफ़र कर रहे हैं, वो बता रखा है, ठीक है। और ये वेन और आर्टरी का भाई कट सेक्शन दिखा रखा है इन्होंने कि भाई वेन के अंदर जो ल्यूमन होता है वो ज़्यादा होता है और आर्टरी के अंदर जो ल्यूमन है वो उसका डायमीटर जो होता है वो कम होता है, ठीक है। कंपेयर करके दिखाया है इन्होंने। I hope आप ये समझ गए होंगे। आर्टरी डीपली लोकेटेड होती है हमारी बॉडी के अंदर। तो अब नेक्स्ट में हम करेंगे regulation of cardiac activity. I hope आप ये समझ गए होंगे इतना, ठीक है। Thank you.